Hey guys, मेरा नाम है अबदुल राशिद और आप देखने हैं इंडियन बजट गेमर, आज के स्वीटी में बात करने वाले हैं ग्राफिक्स कार्ड के बारे में, यहाँ पर जब भी बात आती है ग्राफिक्स कार्ड के तो आपके दिमाग में दो ही ब्रैंड्स के नाम आते होंगे या तो भाई NVIDIA हो गया, या हो गया AMD, बाकि कोई और ब्रैंड, I don't think so कोई कोई ग्राफिक्स कार्ड भी बनाती है, especially mainstream consumers के लिए लेकिन आप में जल्दी एक और ऐसी ब्रैंड है जो कि इस mainstream में आने वाली है और पूरी graphic industry को बहुत ही जल्दी change करने वाली है जो कि है Intel, अब leaks तो भाई बहुत टाइम पहले से आ रहे थे कि Intel जो है secretly अपने graphics card के उपर काम कर रहा है discrete graphics card जिनकों कि आप अपने desktop पे लगा सकते हो, rendering के लिए और gaming के लिए उसे use कर सकते हो हाला कि Intel ने कभी भी कोई official confirmation नहीं दी थी कि वो इस project के उपर काम कर रहा है CPU market को जो picture होगी ना, वो completely change होने वाली है, क्योंकि Intel ने ये officially announce कर दिया कि वो अपने graphics card 2022 quarter 1 में launch कर देंगे लेकिन यहाँ पर personally मेरा ऐसा मानना है कि Intel CES 2022 में ये सारी चीजे ना officially announce कर देगा और CES 2022 ना by 5 January को होने वाली है, जो कि शायदी 10-15 दिन बाद हो जाएगी मैं मानता हूँ यहाँ यहाँ पर कि NVIDIA और AMD भी अपने नए graphics card CES 2022 में launch कर देंगे NVIDIA यहाँ पर अपने 8X 4000 सीरीज पर काम कर रहा है, वह AMD अपने कोई Zen 3 पता नहीं भाई, उनका अलगी scene चल रहा है, वो उन पर काम कर रहा है लेकिन मेरी expectation जो Intel से ना वो काफी कम है, यहाँ इनका पहला discrete graphics card consumer के लिए launch होने वाला है, तो भाई performance हो सकता हो, बिल्कुल flagship level का तो ना हो, लेकिन भाई आने वाले टाइम पर आपको tough competition इस industry में देखने को मिलने वाला है, और जिसकी आज के टाइम पर सक्त जरूरत है, अब पर अगर आप किसी भी तरीके का PC बनवाना चाहते हो, या प्री बिल्ड PC खरीदना चाहते हो, तो आप SMC International को जा की चेक कर सकते हो, इनकी website पर आपको literally हर range के PC देखने को मिल जाते हो, आप चाहिए यहाँ पर आपको 20,000 रुपए का PC लेना हो, आपको यहाँ पर light gaming करने हो या workstation के लिए PC चाहिए हो, हाल टाइप का PC देखने को मिल जाता है, इनकेस अगर आप वही थोड़ा बहुत किसे कस्तमाइज करना चाहते हो, प्रोसेसर अलग लगाना चाहते हो, या ग्राफिस काड अलग लगाना चाहते हो, तो यह option भी यहाँ पर आपको देखने को मिल वीडियो की description में आपको SMC International की website का link देखने को मिल जाएगा, और एक मेरा coupon code भी देखने को मिल जाएगा, जिसको कि अगर आप checkout की time यूज करते हो, तो आप अच्छा-कासा discount भी avail कर सकते हो, तो यार मेरा coupon code आप ज़रूर यूज करना, वीडियो की description में आपको सारी चीज़ इसको गलती से upload कर दिया था, जिसकी वज़े से आने वाले graphics card के model number leak हो गया, और leaks के हिसाब से मैं आपको बताऊ ना, as of now, Intel 6 graphics card पे काम कर रहा है, ये चीज मुझे मुझे मालूम नहीं है कि हाई-end वाला कौन सा है और budget segment वाला कौन सा है, इतना मालूम है कि 6 graphics card पे वो काम कर और ये चीज लीक spec sheet देखके और भी confirm हो जाती है, लीक spec sheet के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊ ना, तो एक graphics card 4GB का leak हुआ है, एक 6GB का leak हुआ है, एक 8GB का leak हुआ है, एक 12GB का और एक 16GB का, बाकि last वाले की VRAM leak नहीं हुई है, तो total 5 GPUs leak ही हुए अभी आज के date पे, और best इस य है है कि ये graphics card आपको minimum 1080p के अच्छे frame rate पे gaming करवा देंगें, और बात आती है अगर performance की, यहाँ पर भाई एक game का performance भी leak हुआ है, यहाँ पर Ashes of Singularity नापका एक game है, जो कि बहुत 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 जादा demanding है, इस game का एक benchmark leak हुआ है, जहाँ पर इस game को चलाया गया है 1080p medium setting पे और जो मैं average fps देखने को मिला है वो है 129, भाई मैं आपको बताऊ ना 129, बहुत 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 जादा frame rate होते है, इस level का performance अचीव करने के लिए आपको NVIDIA में RTX 3060 Ti या 3070 जैसा graphics card के जुरूत पड़ेगी, तो अब यहाँ पर आपको यह idea हो गया होगा कि Intel के आने वाले जो graphics card होंगे ना वो आपको अच्छा performance प्रोवाइड करेंगे, especially जो high end graphics card होंगे, and personally मैं आपको बताऊ ना, अगर आप VRAM को देखते हो तो भाई 6 GB VRAM देखके तो कोई भी बच्चा भी बता सकता है कि यह graphics card जो है, वो 1080p की level की gaming के लिए बनाए गया है, वही 8 GB औ पर जो low segment वाला graphics card है, यानि की 4 GB VRAM वाला आप उसका performance GTX 1650 Super के आसपास expect कर सकते हो, बागी वही अगर बात आती है pricing की, to be honest मैं आपको बताऊ, as of now, pricing से related कोई भी leak आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता, किसी को कुछ भी नहीं मालुम है कि budget segment के graphics card कितने रुपए के मिले बैल तो दोस्ते इस वीडियो मा आशा करता हूं, आपको फीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपको फीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को बस जल्दी से लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को कि कुम लोग लात रहते हैं, इस ही daily awesome content, स्वान तक दिखने के लिए, थैंक यू